किसने चलाई थी बताओ गोली?
मम्मी।
अम्मी ने।
मम्मी।
नम्मी?
हाँ।
नम्मी?
हाँ।
वो कौन है?
ओ नम्मी।
कौन है नम्मी आपका?
नम्मी आपका भाई है?
नहीं।
अब्बू है?
नहीं।
फिर?
नम्मी।
नम्मी नम्मी, बिल्कुल 4 साल बच्ची ने एक बहुत बड़ा केस सॉल्व किया है। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शाहनवाज़ अली कादरी और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। अगर आपने मेरा यूट्यूब चैनल subscribe नहीं किया तो सबसे पहले वो subscribe कर लें ताकि आपको आने वाली वीडियोस बआसानी मिलती रहें। आज हम आपके लिए जो स्टोरी बताने जा रहे हैं वो है मंगोपीर की। इतवार की शब जो है एक कत्ल होता है और पीर की सुबह एक लाश मिलती है जिसकी खातून की लाश होती है, 20 से 22 साल की खातून होती है। उसके पास एक बच्ची जो है रोती हुई मिलती है। पुलिस लाश को सदखाने मुंतकिल करती है, बच्ची को शेल्टर होम भेजा जाता है। ताहम पता नहीं चल रहा था कि इस खातून को कत्ल किसने किया है। खातून की शनाख्त नहीं हो पा रही थी। एक गोली खातून के सर में मारी गई थी। तो बच्ची जो उसके साथ मिली थी वो बार बार ये कह रही थी कि नमी नमी। मैंने भी उससे पूछा, वीडियो में भी आप देख सकते हैं कि जब शुरू में सवाल कर रहा हूँ, बेटा आपको गोली किसने मारी, मामा को गोली किसने मारी, तो वो बार बार कहती है नमी नमी।
अच्छा, किसने चलाई थी बताओ गोली?
मम्मी।
अम्मी ने।
मम्मी।
नम्मी?
हाँ।
नम्मी?
हाँ।
कौन है नम्मी?
वो कौन है?
ओ नम्मी।
कौन है नम्मी आपका?
नम्मी आपका भाई है?
नहीं।
अब्बू है?
नहीं।
फिर?
नम्मी।
ये पाँव पे।
तो जब पुलिस ने तहकीकात का आगाज़ किया और कोशिश की तो खातून का जो फिंगरप्रिंट था वो नहीं मिल सका और ना ही नादरा में जो रिकॉर्ड है उसका सामने आया, यानी कि उसका शनाख्ती कार्ड या तो बना हुआ नहीं था या अंडर एज थी। पुलिस यही मान के चल रही थी। पुलिस को जाए वकुआ से एक खोल मिला था, एक चली हुई गोली मिली थी, 30 बोर का ये खोल था। इसके अलावा वहाँ से 2 सिम मिली थी। पुलिस की जानिब से सिम्स पर राब्ता किया गया तो पता चला कि जो सिम थी वो एक खातून तक ले जा सकी। खातून जो कहती हैं कि ये जो लड़की है, यानी जो उसकी लाश है वो मेरी बेटी है और उसका नाम जो है मुमताज़ बेगम है। 8 बजे इतवार की रोज़ ये घर से निकली थी और उसके बाद से लापता हो गई थी। उन्होंने मंगोपीर पुलिस स्टेशन और दीगर पुलिस स्टेशन में जो है राब्ता किया था, ताहम उनका कोई पता नहीं चल सका था और पुलिस की जानिब से उनकी कोई मदद नहीं की गई थी। किस्सा यहीं ख़त्म नहीं होता। उसके बाद फिर जब इन्वेस्टिगेशन चलती है तो जो वेस्ट जोन की इन्वेस्टिगेशन पुलिस है उसने बहुत अच्छा काम किया और बहुत कम वक्त के अंदर इस जो कत्ल का मामला है वो हल किया है। अब जो पुलिस ये बताती है कि हुआ ही कुछ इस तरीके से कि जो मुमताज़ है इसकी दोस्ती थी एक समी नामी शख्स से और 6 महीने से उसकी लड़ाई हो गई थी, लेकिन और आपस में कोई बातचीत नहीं की जा रही थी। तो समी ने जो है अपने एक दोस्त जिसका नाम मोहम्मद अली है उसको कहा कि जो है मेरी इससे दोबारा दोस्ती करवाओ, क्योंकि मोहम्मद अली भी इस लड़की से राब्ते में था जिसका नाम मुमताज़ है। तो जब दोनों ने आपस में बात की तो उसने कहा ठीक है मैं आपकी इनसे मुलाकात करवाता हूँ। ताहम कुछ ये चीज़ें भी सामने आ रही हैं, लेकिन अब ये अनकन्फर्म है कि जो समी है उसने मोहम्मद अली को पैसे दिए लड़की को बुलाने के लिए। ताहम ये इन्वेस्टिगेशन आगे चलेगी तो चीज़ें वाज़ेह हो सकेंगी। मोहम्मद समी जो है मोहम्मद अली को कहता है कि मुमताज़ को बुलाओ, और जब मुमताज़ से राब्ता होता है अली का, वो बुलाता है और कहता है कि चलें हम खाना खाकर आते हैं। मुमताज़ जो है अली के साथ मोटरसाइकिल पर 4 के चौरंगी के करीब जाती है खाना खाने के लिए। ताहम उसको वो होटल पे ले जाने के बजाय एक सुनसान मकाम पर ले जाता है और इतने से पीछे में रक्शे के अंदर समी और उसका दोस्त आ जाता है और काफ़ी देर तक जो है इन दोनों में तकरार होती है। ज़राए बताते हैं कि 20 से 25 मिनट जो है इन दोनों में आपस में गुफ्त शनीद होती है। ताहम मुमताज़ जो है वो मान नहीं रही होती और मोहम्मद समी को माफ़ नहीं कर रही होती। तो मोहम्मद समी को अचानक से गुस्सा आता है, वो पिस्टल निकालता है और मुमताज़ के सर में गोली मार देता है। अब मुमताज़ जिस पोजीशन में खड़ी थी उसके जो है गोद में बच्ची थी और जैसे ही मुमताज़ पलटती है तो पीछे से गोली मारी जाती है, तो मुमताज़ ऐसे ही नीचे गिर जाती है और उसके नीचे जो है उसकी बच्ची दब जाती है। और ये तीनों जो लोग हैं, रक्षा ड्राइवर था मुमताज़ का जो दोस्त था समी और इसके अलावा जो मोहम्मद अली था, वहाँ से रक्शे में फ़रार हो जाते हैं। लेकिन बच्ची पूरी रात लाश के नीचे दबी रहती है, उसका पाँव सुन हो जाता है, नीला पड़ जाता है, बच्ची रोती रहती है, कोई उसकी मदद को नहीं आता। सुबह के टाइम एक चरवाहा बच्ची की रोने की आवाज़ सुनता है, वहाँ पर पहुँचता है, फिर रेस्क्यू को इतला दी जाती है, फिर सारी कार्रवाई आगे बढ़ती है। तो ये स्टोरी अभी तक यहीं तक है। मज़ीद जो है इंकशाफ इस स्टोरी के अंदर आना अभी बाकी हैं। मज़ीद जो है इन्वेस्टिगेशन का सिलसिला जारी है। अभी भी एक मुलजिम जिसका नाम मोहम्मद जो है जो रक्षा ड्राइवर है, इसका नाम अब तक सामने नहीं आ सका है, उसकी तलाश पुलिस कर रही है और पुलिस ये कहती है कि असला भी उसी रक्षा ड्राइवर का था। तो बच्ची की मदद से खासा केस जो है सॉल्व किया गया है, क्योंकि नमी का मकसद है समी। तो बच्ची जो बार बार नमी नमी कह रही थी वो समी जो असल में निकल के आया है। और जो वालदा है उसकी बच्ची की ये बताती है कि इसके शौहर से भी इसकी अनबन थी, शौहर कमाता नहीं था, लड़ता झगड़ता था। वाक़े के बाद से शौहर भी गायब है। ताहम अभी शौहर का इस सारी उसमें स्टोरी के अंदर कोई सामने किरदार नहीं आया है, लेकिन पुलिस कह रही है कि इन्वेस्टिगेट कर रही है।